हेलो दोस्तों, बात करते हैं आज के जनरल नॉलेज की वीडियो की। तो दोस्तों, आज की जनरल नॉलेज की वीडियो में मैं लेके आई हूँ दुनिया की 10 सबसे लंबी नदियों के बारे में। तो जी हाँ, आज हम बात करेंगे top ten longest rivers in the world. तो जल्दी से टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, नज़र डालते हैं कौन कौन सी लंबी नदियाँ हैं। तो देखिए, सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो है नाइल। तो Nile is the first longest river of the world. और इसकी लोकेशन की बात करें तो ये लोकेटेड है अफ्रीका में। अगर इसकी लेंथ को देखें तो लेंथ हम बात करें किलोमीटर्स में, तो इसकी लेंथ वही है 6650। तो भाई ड्रेन, ड्रेन क्या है? तो आपको पता है कोई भी नदी जो ओरिजिनेट हुई है वो कहीं ना कहीं पे जाके किसी ना किसी बड़ी नदी में कह लो, समुंदर में कह लो, ओशन में कह लो, जाके समा जाती है, जाके मिल जाती है। तो नाइल नदी की अगर बात करें तो वो कहाँ पे जाके ड्रेनेज का, अब ड्रेन कहाँ पे है, कहाँ पे वो समा जाती है, तो वो समा जाती है मेडिटेरियन सी में। और अब बात करते हैं हम लोग उन कंट्रीज़ की जहाँ से नाइल नदी गुजरती है। तो ये घूमती है भाई Ethiopia, Eritrea, Sudan, Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Egypt, Democratic Republic of Congo and South Sudan. अब मैं यहाँ पे रुक के पहले आपको बता दूँ कि पेपर में क्वेश्चन क्या आ सकता है। पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताओ नाइल नदी की लोकेशन कहाँ है, नाइल नदी कहाँ पे जाके समा जाती है, और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो क्या, वो आपको इन कंट्रीज़ में से कोई तीन ऑप्शंस दे देगा और एक ऑप्शन ऐसा रख देगा जहाँ से नाइल नदी नहीं गुजरती है। तो आपको पूछा जाएगा बताओ इनमें से कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ से नाइल नदी नहीं गुजरती है। तो अगर आपने ये कंट्रीज़ पढ़ी होंगी तो आप उसका आंसर कर पाओगे। अब देखते हैं सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर की, तो वो है भाई अमेज़न। अमेज़न कहाँ है? साउथ अमेरिका। इसकी लेंथ की बात करें तो 6575 है और ये कहाँ पे समाती है भाई? ये समाती है अटलांटिक ओशियन में। और अब कंट्रीज़ की बात करें तो कौन-कौन सी कंट्रीज़ से अमेज़न गुजरती है, तो वो है आपकी countries Brazil, Peru, Bolivia, Colombia, Ecuador और वेनेजुएला और गुयाना। अब बात करते हैं अगली नदियों की। तो दोस्तों अब देखते हैं अगली रिवर जिसका नाम है यांगत्से। तो नाम से पता चल रहा होगा कि ये चाइना की ही रिवर होगी। तो जी हाँ, यांगत्से चाइना की रिवर है और इसकी अगर लेंथ देखें हम तो वो है 6300। ये कहाँ पे समा जाती है? तो ये समा जाती है साउथ चाइना सी में। और अगर दोस्तों बात करें कि ये कहाँ कहाँ से होके गुजरती है तो भाई सिर्फ और सिर्फ ये चाइना में ही आपको देखने को मिलेगी। अगली नदी की बात करते हैं, अगली रिवर है आपकी मिसिसिपी।
जो यूएसए में है और इसकी लेंथ है 6275 ये कहाँ समा जाती है? तो गल्फ ऑफ मैक्सिमो मैक्सिको में ये ड्रेन कर जाती है। और इसकी अगर हम बात करें कि कौन कौन सी कंट्री से ये गुजरती है तो भाई वो है यूएसए और कनाडा। अगली रिवर की बात करें तो भाई देखो नाम बहुत बड़ा है तो इसके नाम पे मत जाना, इसकी प्रोनाउंसिएशन पे मत जाना। तो भाई ये रिवर है आपकी यान सियांग सिलैंगदर, तो इसको आप छोटे तौर पे बोल सकते हो यान सियांग। तो ये रशिया की रिवर है जिसकी लेंथ है 5539। ये कहाँ ड्रेन होती है? तो ये ड्रेन होती है कारा सी में। और कौन कौन सी कंट्री से गुजरती है? तो ये गुजरती है रशिया और मंगोलिया से। तो दोस्तों अब देखते हैं अगली नदियों के बारे में, अगली रिवर्स के बारे में। तो अगली रिवर्स में हमारी आ रही है येलो रिवर। और येलो रिवर कहाँ, इसका लोकेशन कहाँ है? चाइना में। इसकी लेंथ की बात करें तो 5464 किलोमीटर्स है। ये कहाँ ड्रेन होती है, कहाँ समा जाती है? बोहाई सी में। और ये भी आपको कौन सी कंट्री में देखने को मिलेगी? सिर्फ और सिर्फ चाइना में। आप देखते हैं उब, उब इर्तिश रशिया की रिवर है। लेंथ की बात करें तो 5410 है। कहाँ ड्रेन होती है? गल्फ ऑफ ओब में। कहाँ कहाँ से होके गुजरती है? तो भाई रशिया, कजाकिस्तान, चाइना और मंगोलिया से। अब देखते हैं पराना, अगली रिवर है पराना। उरगाव से ये लोकेट है, लोकेटेड कहाँ है ये? उरगाव में। और इसकी लेंथ की बात करें तो 4880 है। कहाँ जाके ड्रेन होती है, कहाँ समा जाती है? रियो डी ला प्लाटा में। और कहाँ कहाँ से गुजरती है, कौन कौन सी कंट्री से जाती है? ब्राज़ील, अर्जेंटीना, पैराग्वाई, बोलीविया और उरुग्वाई। अब दोस्तों मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको और बता दूँ कि एक और तरीके से क्वेश्चन किया जा सकता है। वो क्वेश्चन कैसे किया जा सकता है? पेपर में आपको आ सकता है मैच the following. कैसे? एक तरफ वो रिवर्स के नाम दे देगा और दूसरी तरफ उनकी लोकेशंस दे दी, दे दी जाएंगी। अब आपको मैच करना होगा कि कौन सी रिवर कहाँ पर लोकेटेड है। अब देखते हैं आगे। तो भाई अब है river Congo. River Congo located कहाँ है? अफ्रीका में। और इसकी लेंथ की बात करें 4700 है। कहाँ ड्रेन होती है? अटलांटिक ओशन में। कौन कौन सी कंट्रीज से गुजरती है? तो भाई नज़र डालते हैं उन पर। Democratic Republic of Congo, Central African Republic, Angola, Republic of Congo, Tanzania, Cameroon, Zambia, Burundi and Rwanda. अब देखते हैं अगली रिवर, और भाई ये टेंथ रिवर है एमुर, एशिया में लोकेटेड है। 4480 किलोमीटर इसकी लेंथ है। और कहाँ जाके ड्रेन होती है? सी ऑफ ओखोत्स्क में। और कहाँ कौन कौन सी कंट्री से गुजरती है? तो दोस्तों गुजरती है ये रशिया और चाइना से। अब दोस्तों इसी के साथ मेरी आज की ये वीडियो ख़त्म होती है। मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप मेरी वीडियोस को एटलीस्ट लाइक ज़्यादा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इन वीडियोस का फ़ायदा ले सकें।